वेलकम फ्रेंट सिन्माई चैनल आज हम लोग इस वीडियो में दुनिया के सबसे चोटे पक्षी के उपर बात करेंगे आप वो वीडियो वहाँ से जाकर देख सकते हैं तो चली जानते हैं दुनिया के सबसे छोटे पक्षी के बारे में और शुरू करते हैं आज काई वीडियो पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि हिम्मिंग बर्ड आखिर पाई कहा जाती है हिम्मिंग बर्ड उत्तर से अलास्का तक और दच्छिर में टियरा डेल फुएगो में दच्छिरी अर्जिंटीना में पाई जाते हैं टियरा डेल फुएगो यह एक जगा का नाम है जो कि दच्छिरी अर्जिंटीना में है और हुमिंग बर्ड केरेबियन में बहुत से दूइपो यानि की आइस लेंड्स पर पाई जाती है दुनिया में हुमिंग बर्ड की 300 से भी अधिक प्रजातियां पाई जाती हैं और वो वैस्टरन हेमिस्फियर यानि की पस्षिमी गोलार में रहते हैं अलास्का से दच्षित अमेरिका के सिरे तक एक समान हुमिंग बर्ड की लंबाई 7.5 cm से लेकर 9 cm तक होती है एक हुमिंग बर्ड का वेट यानि की भार 1.6 ग्राम से लेकर 4.5 ग्राम तक होता है क्योंकि इनकी वराइटे भी बहुत होती है तो इनकी वजन में भी अंतर पाया जाता है बी हुमिंग बर्ड का वजन 1.6 ग्राम से लेकर 2 ग्राम तक होता है और ये दुनिया में हुमिंग बर्ड की प्रजातियों में सबसे छोटी प्रजाती है और ये वजन में भी सबसे कम है और ये पक्षी 89 किलो मीटर तिती घंटी के दफ़ता से उड़ते है ये पक्षी सभी दिशाओं में उड़ सकते हैं ये पीछी की तरफ और यहां तक की उल्टा भी उड़ देते हैं उल्टा आने की सर उपर की तरफ और पेट नीचे की तरफ यह देखने भी बहुत सुन्दर लगता है ठंडे के मौसम में यह पक्षी चार सो मिल से भी अधिक दूरी तक चले जाते हैं और यह पक्षी हर दिन बहुत ही ज्यादा दूरी तेय करते हैं यह पक्षी चोटे चोटे कीड़ों को खाते हैं और यह एक दिन में अपने वज़न का तीर मुना तक ज्यादा खा सकते हैं पेड़ों के हटाई जाने से और भोजन की कमी से और तवाथा वदर में रसायनों का मौजूद होना इस वज़र से इन पक्षियों में काफे गिरावट आई है पेड़ों को लगाना पक्षियों के लिए ही नहीं बलकि सब के लिए अच्छा है इसलिए ज्यादा से ज्यादा पेड़ों को लगाना चाहिए तो यह तर फ्रेंट समारा आज का वीडियो मिलते हैं फिनेक्स वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई और टेक केर